हाई अब्रिवान वेल्कम बैक तो माई चैनल आई होप यॉल आ डूइंग गोड और आज की वीडियो में मैं आपके साथ ये वाला मेक अब लूग शेयर करने चारे हूँ ये वाला मेक अब लूग मैंने दिपिका इस्पायर मेक अब लूग किया है मीट काला से इस्पायर मेक अब लूग किया है मैंने कोशिश की है उसे इस्पायर मेक अब लूग करने की तो आई होप आप लोगों को पसंद आएगा और हम मैंने हेयर स्टाइल उनके जैसा नहीं किया है क्योंकि मेरे पास ना हेयर एक्टेंशन थे ना हेयर एक्सेसरी इसके हेर एकस्टेंशन होना जरूरी है तभी वह वाला हेर स्टाइल आपका हो सकता है इसलिए मेरे पास नहीं तो मैंने नहीं किया बस मैंने मेक अप किया है वह भी बहुत जादा अफॉर्डेबल प्रोडिक्ट से किया है मेरे जितने भी प्रोड़क्ट हैं वह 350 के अंदर हैं तो मैंने आप लोगों के लिए इसको एजी किया है और बहुत ही हसस्ते प्रोड़क्ट के साथ इसको किया है तो आई होप आप लोगों को पसंदाएगा पसंदाएगा तो चैनल को लाइक शेयर कर देना वीडियो को और हैं तक देखना कि यह लुक मैंने कैसे किया है तो आई आई हैं सबसे पहले मैंने अपना डियाइवाइगा सैटिंग स्पर्य अपने फेस पे लगाऊँगी इसको थोड़ासे लगा कि और ड्राइ होने देंगे इसमें हमारे फेस मौशराइज भी हो जाता है तो तो यह अदियाइएवाइगाँदाएगा अपना जो मैंने घर प का फांडेशन है यह हैं लैक मी इन्वीजिबल फिनिश फांडेशन मेरा सेडस जीरो टू इसे डॉट डॉट करके मैं अपने पूरे फेस पे लगा लूँगी और एक वेट ब्लेंडर लेकि इसे अच्छे से अपने पूरे फेस पे सेट कर लूँगी मैंने जितने भी यहां कई सब्सक्राइब कर लए इस जाएंगे आप कहीं से भी और और उफलाइन कहीं भी ले सकते हैं अम यह मार्स की ऐशेड़ पैलेटिस से मैं सब्सक्राइब कांड़ हमार थोड़ा सा अपनी आईज के डाक साकस कुछी पाने के लिए भी लगाऊंगी नीचे अच्छे से अपनी आई शड़ो बेस की तरह मैं इसको लगा लूँगी जिससे की जो हमारा अई शड़ो का कलर है वो बहुत अच्छे से निकल के आएगा ये भी कंसीलर पैलेट बहुत से ये 150 की कंसीलर पैलेट इर इसमें आपको एट कलर मिल जाते हैं कंटोर पैलेट सब कुछ आपसे कर सकते हैं थोड़े से नोस पे लगाऊंगी जिससे मेरी नोस हाइलाइट हो जाए जितने भी हाइलाइट पॉइंट से वहाँ पे मैं थोड़ा-थोड़ा से इसको लगा अपने बेस को ये मेवलेन का कॉमपक्ट वी अपको 130 रुपीस तक आउन-लाइन इजी ले मिल जाएगा अच्छे से पूरे इस फेस की पाउडर सेटिंग कर लूँगी अब यहां सिवान है कि यह शेडो पैलेट है यह भी 350 की है और इससे मैं एक एंगुलर प्रस लेके अच्छे से मैं आइबरोस को दोनों आइबरोस को फिल कर लूँगी इसके बाद इस पुली की हल्प से मैं अपनी इप्रोस को फिल कर लूँगी जिससे जितना वी एक्स्ट्रा पाउडर है वो हट जाए अब मैं यह वाला कलर लेकि अपने इन आ आउटर वी में लगाँग देखेंगे और उनुन हो फिल निकालते वे उगे अनुने थोड़ा सबहां निकालते हुए म эффilis soundanne до other country कि उलगा हुए। करना बहुत ईजी हो जाता है इस से जो हमारी लाइन होती है वह बहुत शार्प निकल करा आती है आपको बहुत बिल्कुल भी निकलता है आपका इसे बहुत अच्छे से वर्क हो जाता है मैं अपने आउटर वी में इसको अच्छे से लगा लूँगी जैसा कलर मुझे पिकापादू को उनकी सेंटर में उनने पिक कलर पिंक कलर लगाया हुआ है मैंने कोशिश किया सेम करने की और यह चायर किया शेड़ो पैलेट है यह बहुत यह अच्छी आइस सेड़ो पैलेट है और यह भी 350 के अंडर आती है इनर वी में मैं नहीं लगाऊंगी सिर्फ सेंटर में लगाऊंगी इनर वी में हमें लगाना है लाइट कलर यह तो मेरी शेड़ो में वाइट कलर था यह पैलेट में तो यह वाइट कलर मैं इनर वी में अपनी लगाऊंगी अब देख सकते हैं इनर वी में मैंने अच्छे से लगा लियना इनर वी में लाइट कलर मैंने कोशिश की है सेम करने की अब यह है इससे मेरे पास है इस में सारे कलर से मैच करते वे कलर से मैं अब गलिटर लगा लूँगी बाहर की साइड आप देख सकते हैं मैचिंग मेरे पास ग्लीटर थे तो मैंने इसके उपर लगाए हुए है आप पिक में देखेंगे दिपिका पादुकों की उन्होंने लगाया हुआ है ग्लीटर सारे आई शेडो के उपर उन्होंने glitter लगाया हुआ है सेंटर में pink color का shadow है तो उसके उपर pink color के ही मैं glitter लगा लूँगी में पास जो हैं वही में लगा रही हूँ यह मैंने local store से ली थी अपने glitter palette यह 100 रुपीज की palette है दोनों आइस पे मैं अच्छे से इसके अंदर कोई blue लगाने की ज़रूद नहीं होती अच्छे से stick कर जाते हैं अब मेरे पास white color के glitter नहीं थी तो मैंने क्या किया कि जो अपना मेरा highlighter है उससे मैंने लगाया है और अपने नीचे भी मैं half eyes पे इसको लगाऊंगी अच्छे से उसके बाद मैं हाँ outer V में जो मैंने color लगाया है सेम color अपने नीचे थोड़ा सा दूँगी नीचे बाहर की side मैं इसको लगाऊंगी अब मेरा ये है अब मैं highlighter लेके अपनी brow bone को highlight कर लूँगी अच्छे से highlight कर लूँगी और अपने inner corner पे भी हलका highlighter लगा लूँगी और बाकी clip मैं मैंने लंबी वीडियो लंबी ना हो इसके लिए मैंने off camera अपनी lipstick और अपना highlighter लगा लिया है और आप final look देख सकते हैं मैंने false eyelashes भी लगाई हैं off camera क्योंकि मेरी वीडियो बहुत लंबी हो ती तो इसके लिए मैंने और घंटी के आइकन पर क्लिक कर लेना जिसे future मैं आने वाली मेरी सारी वीडियो की notification आपको मिलती रहे हैं मिलती हूँ अपनी next वीडियो में ए झाल जब लेको मिलती हैं झाल